DOPAMINE, तो चलिए जान लेता हूँ ये DOPAMINE क्या चीज़ है। ये एक ऐसा केमिकल है जो हम लोगों का ब्रेन रिलीज ना करने से हम लोग किसी भी काम में खुश नहीं हो पाऊंगा। किसी भी चीज़ जो हम लोग बार बार करना चाहता हूँ उसका पीछे का रीजन भी है DOPAMINE. क्यों हम लोगों को हार्डवर्क करने से अच्छा नहीं लगता है, क्यों स्टडी करने के वक्त हम लोग फोकस नहीं कर पाता हूँ, उसका पीछे का रीजन भी है DOPAMINE. DOPAMINE किस तरह से काम करता है, इसका पावर कितना है, चलिए जान लेता हूँ। किसी भी काम में सक्सेस होने के लिए हम लोगों को डेफिनेटली हार्डवर्क करना पड़ेगा, लेकिन किसी भी काम में हार्डवर्क करने के लिए हम लोगों को जरूरत पड़ता है हम लोगों का अंदर का मोटिवेशन। और मोटिवेशन हम लोगों का अंदर तभी जागता है जब हम लोगों का कोई गोल होता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं बॉडी बिल्ड करना चाहता हूँ और ये अगर मेरा गोल है तो मेरा अंदर वर्कआउट करने के लिए मेरा अंदर मोटिवेशन जागेगा, यानी कि ये मोटिवेशन ही मेरे को मदद करेगा हर दिन जिम में जाके वर्कआउट करने के लिए। That means किसी भी चीज़ में सक्सेस होने के लिए जरूरत है डिजायर, लेकिन किसी भी चीज़ हासिल या किसी भी चीज़ करने का इच्छा जगाता है ये DOPAMINE नाम का केमिकल। जब किसी भी काम करने के वक्त हम लोगों का अंदर मोटिवेशन आता है, that means उस वक्त हम लोगों का ब्रेन में हाई DOPAMINE रिलीज हो रहा है। जब आप बहुत ट्राई करने के बाद भी मोटिवेशन नहीं ला सकते हो, उसका मतलब आपका ब्रेन टोटली DOPAMINE रिलीज नहीं कर रहा है, इसलिए हम लोगों को मोटिवेशन नहीं मिल रहा है। DOPAMINE बहुत ही सीक्रेटली हम लोगों का लाइफ का हर एक चीज को कंट्रोल कर रहा है। तो यही चीज अच्छे से समझता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास दो ऑप्शन है। पहला वन आवर्स आपका फोन में सोशल मीडिया चलाना और दूसरा वन आवर आपको जिम में जाके वर्कआउट करना। आप कौन सा चूज करोगे? लेकिन आपका ब्रेन वही करने के लिए बोलेगा जो करने से आपका ज्यादा DOPAMINE रिलीज होगा और इंस्टेंटली आपको मजा आएगा, इसलिए आप नेचुरली वन आवर फोन ही चलाओगे। और आप जब इस तरह से बार बार डिसीजन लेते रहोगे तब आपको किसी भी तरह का हार्डवर्क करने में अच्छा नहीं लगेगा। जो आपको कम एफर्ट लगा के इंस्टेंटली आपको मजा आएगा, उस तरह का चीजों में ही आप धीरे धीरे एडिक्टेड हो जाओगे। वन आवर फोन चलाने के वजह वन आवर वर्कआउट करना बहुत ही अच्छा है और ये हम सबको बहुत ही अच्छे से पता है। लेकिन DOPAMINE नहीं जानता है क्या हम लोगों के लिए अच्छा है और क्या हम लोगों के लिए अच्छा नहीं है। वो सिर्फ एक ही चीज ढूंढता है, कम टाइम में ज्यादा मजा। और इसलिए एक ड्रग्स एडिक्टेड अपने नजर का सामने अपने जिंदगी को बर्बाद होते हुए देखते हुए भी वो उस एडिक्शन से निकल नहीं पाता है या किसी भी तरह से निकलने नहीं देता है ये DOPAMINE नाम का केमिकल। लेकिन चौंकाने वाला बात यह है, आजकल का ये मॉडर्न सोसाइटी हर एक कंपनी में उसका एक्सपर्ट बैठ के डिजाइन कर रहा है किस तरह से उन लोगों का प्रोडक्ट का जरिए हम लोगों का ब्रेन में ज़्यादा DOPAMINE रिलीज कराया जा सकता है, ताकि उन लोगों का प्रोडक्ट हम लोग बार बार यूज करने के लिए मजबूर हो जाए। इसलिए हर एक वीडियो गेम में लेवल और रिवार्ड सिस्टम होता है ताकि हम बार बार उस गेम को खेले। चिप्स, जंक फूड, बड़ा बड़ा कंपनी भी क्या केमिकल यूज करने से हम लोगों का ब्रेन में ज़्यादा DOPAMINE रिलीज होगा, इसलिए वो ऑलवेज बड़ा बड़ा रिसर्च करे जा रहा है। वो लोग उन लोगों का प्रोडक्ट का जरिए हम लोगों का ब्रेन में DOPAMINE रिलीज कराया जा रहा है ताकि हम लोग एक पैकेट से दूसरा पैकेट, एक पोस्ट से दूसरा पोस्ट, एक लेवल से और एक लेवल खेलना शुरू कर दो।
ये साइंटिफिकली प्रूवन है, DOPAMINE डायरेक्टली हम लोगों को इन्फ्लुएंस करता है कि हम लोग क्या डिसीजन लेने वाला हो और हम लोगों का एक्शन क्या है। ओके फाइन, तो DOPAMINE कोई ख़राब चीज़ भी नहीं है। गेम खेलने के वक्त या सोशल मीडिया स्क्रॉल करने के वक्त हम लोगों का ब्रेन में ज़्यादा DOPAMINE रिलीज हो रहा है, लेकिन स्टडी करने के वक्त या आप जो काम करते हो वो काम करने के वक्त अगर आपका ब्रेन में ज़्यादा DOPAMINE रिलीज होगा तो कैसा होगा? आप अपना लाइफ में सफल हो पाओगे कि नहीं? आप अपने गोल को पूरा कर पाओगे कि नहीं? लेकिन ये करने के लिए आपके पास एक ही ऑप्शन है, वो है DOPAMINE DETOX. ये वीडियो देखने के बाद आप अपने हिसाब से एक डे चूज कर लेना। उस दिन आपको कुछ करना होगा और कुछ चीज़ आपको पूरा अवॉइड करना होगा। जो काम करने से बहुत ही कम DOPAMINE रिलीज होता है वो सब काम आपको करना होगा, जैसा कि अच्छा बुक्स पढ़ना, मेडिटेशन करना, वर्कआउट करना या किसी भी तरह का जंक फूड ना खाकर सिर्फ हेल्दी फूड खाना। यानी कि जो काम करने से हाई DOPAMINE रिलीज होता है वो सब काम उस दिन आपको पूरा अवॉइड करना होगा, जैसा कि सोशल मीडिया यूज करना, मूवी देखना, म्यूजिक सुनना या किसी भी तरह का टेस्टी जंक फूड खाना। ये एक दिन आप इतना बोर हो जाओगे, आपका लाइफ आपको ब्लैक एंड व्हाइट लगने लग जाएगा। लेकिन ये बोरने से अगले दिन आपका लाइफ में हर एक छोटा छोटा चीज में भी खुशियां ला देगा। अच्छा प्रोडक्टिविटी काम करने से आपको अच्छा लगेगा और इतना दिन जो काम करने से आपको बुरा लगता था वो चीज करने में भी आपको मजा आएगा। और यही है DOPAMINE DETOX का एक बड़ा एडवांटेज। लेकिन जैसा सिर्फ एक दिन रूम क्लीन करने से पूरा जिंदगी आपका रूम क्लीन नहीं रहता है, सेम उसी तरह सिर्फ एक दिन DOPAMINE DETOX करने से सारे बुरे एडिक्शन से आप निकल नहीं पाओगे। पूरा लाइफ अगर आप हाई प्रोडक्टिव रहना चाहते हो तो इसको अपना लाइफस्टाइल में ऐड करना होगा। मंथ में कम से कम एक बार ये DOPAMINE DETOX आपको फॉलो करना होगा। सारे डिस्ट्रैक्शन से निकल के आपको साइलेंट रहना होगा। देखना आप सारे मंथ प्रोडक्टिव एनर्जी रह पाओगे आपका सारे अच्छा काम को लेकर। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope कि इस वीडियो का जरिए आपका लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड कर पाया हूँ। So thank you for watching, see you in next video.